हेलो आपरीवन, वेलकम तो आवर यूटूब चैनल, इन दिस वीडियो वे विल डेस्कस थे मैक्सवल स्केर, देखें, मैक्सवल स्केर है इसके हल्प से हम जो थर्मोडैनमिक के जो इंपोर्टेंट इक्वेशन होती है, उनको हम लर्न कर पाती है, एक सिंपल वे होता है आप देखें, यह फंक्शन आप यह ट्रिक है हमारी, SUV एट गुजरात, आरेटी, गुजरात, पंजाब, एंड, हर्यान, देखें, आप यह जूम कर लेजिए, दिसे डिफेंट टाइप उफ कार आती है, हमारे पास SUV टाइप उफ कार है, वो कहां पे है, एट गुजरात, पंजा आपकी Gibbs free energy, P यहां पे आपका pressure, and H आपका enthalpy, ठीक है, तो हम स्टार्टिंग की वर्ट लिख लीजिए, S, U, and V, ठीक है, SUV लिख लिख लिए, अब आपका A, T, SUV, AT, अब हमने लिख लिख लिया, गुजरात, पंजाब, एंड, हर्यान, पंजाब, हर्यान, पंजाब, हर्यान, SUV, AT, गुजरात, पंजाब, ठीक है, एंड, यह आपके arrows होती है, यह आपका arrow यहां से यहां, यह आपका arrow है, ठीक है, जिस साइड यह arrow आ रहा है, वहाँ पे sign negative, होगा, यहाँ पे positive, अब देखें, कैसे निकाल लेंगे हैं, इसके help से, देखें, first relation हम निकाल दें हैं, DU, जै means entropy and volume, इनका perfect differential लिख लीजिए, तो U के opposite कोन होगा आपका, एक तो आपका DS and second आपका DV, ठीक है, इतनी things आपने लिख लिए, अब देखें, V के opposite कोन है, P, इसके opposite वाले, V के opposite कोन है, P, तो यहाँ पे हमने P लिख लिख लिए, ठीक है, and S के opposite कोन है, T, S के opposite T है, अब देखें यह arrow हमारे S से, अब ही जा रहा है, means, अगर S की side होता, तो यहाँ पे negative sign, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका positive, ठीक है, and यहाँ पे देखें, P, अब यह जो DV है, जो perfect differential उसका sign देखना है, यह V की side आ रहे, DV, तो that means, यहाँ पे negative sign, तो यह first relation हो गया, तो एक relation आपने देखा ह हो गया, TDS minus PDV, the first relation, अब second हम calculate करते हैं, जैसे H के लिए, तो कैसे करेंगे, यहाँ पे हो जाएगा, D, H, H का करना है, अब H के positive कोन है, S और P, तो first, इनके का लिख लिए, perfect differential, DS लिख लिए, हमने यहाँ और DP लिख लिए, अब देखें, आप S के positive कोन है, T, वो लिख, note कर ल अब sign देखें, जो perfect differential होते हैं, इनके sign देखने, अब देखें, हम पे S, S से sign के आ रहा है, 2000, that means, यहाँ पोजिटिव साइग, and P, P से भी 2000, that means, यह भी positive, तो TDS plus VDP positive sign, अब हमने H के लिए, वैसे हम G के लिए, निकालेंगे, A के लिए, अब देखें, G के लिए, कैसे करेंग आसानी से याद कर सकते हैं, S, अब DP, यहाँ पे P के opposite कोन है, V, तो यहाँ V लिख लीजिए, अब देखें, यह कर लिए हमने, अब sign देखेंगे, negative arrow के help से, यहाँ पे DP, P से sign, क्या जार arrow opposite है, तो यहाँ पे positive sign हो गया, अब DT, यहाँ पे T की side या रहा है, तो that means, यहाँ य आपका DT, T के opposite कोन, आपका S, और V के opposite कोन, आपका P, निकले इतना हमने, अब देखें, साइन, अब DV, means, V की side आ रहा है, तो यहाँ पे क्या जाएगा, साइन, negative, और यहाँ पे देखें, T की side आ रहा है, तो DT, तो यहाँ पे negative, तो minus PDV minus S, DT, तो यहाँ से हमने क्या कर लि आपका 4 relation, ड्राइब कर लिए, विद फॉफ मेक्सिल स्केर, कुछ निकलना आपको simple, यह, स्केर, बनाएंगे, एरो देखें, आपको, देखें, जो पे perfect निकालना हूँ, जैसे अपका UL निकालना हूँ, इनका पोजिट वाले, दिफ्रेंशे लिए, पर इनका पोजिट, क्वारीशन के लिए खैया राईयो के लिए लिए एक गालमी डिसट्स कर लें अब देखें नेक्स पोर हम कैसे कर सकते हैं नेक्स देखिए अब फिर से आप मना लेजी हमारा जिस इस इसे स्केर में कि या द्रजाए के आप का बार बार करेंगे तो आप रहेंगे तो अभी व देखें, एक बार तो हमें करना है आपको S से P के बीच में जाना आपको एक बार V से T के बीच में एंड दिन दुबारा लेंगे हम S से V के बीच में एंड P से T के बीच में अब देखें कैसे S का P के respect में at constant S के पोजिट कोन है temperature देखें, curl S by curl P S का P के, एंड आपोजिट कोन है temperature तो यह हो जाएगा constant temperature, equal to अब करेंगे हम V का T, एक बार S के P के बीच में किया हम एक बार V से T, तो V by T curl V by curl T ठीक है, V के आपोजिट कोन है P तो that means P आ गया ठीक है, एंड V से V की साइड आ रहा था है एक रिलेशन हमारा हो गई है अब सेकिंड देखें एक बार हमने S के P के बीच आपोजिट करेंगे एक बार S से P गए हम अब आपोजिट करेंगे P से S, T से V तो अब आपोजिट करेंगे S से P था हम आपोजिट कर देंगे P से S, तो means curl P by curl S P by S, ठीक है यहाँ पर हो जाएगा P by S P के बीच आपोजिट कोन है यहाँ पर, constant volume equal to, अब T से V तो that means curl T by curl V ठीक है एँड T के बीच आपोजिट कोन है आपका entropy means entropy आपे constant यह sign आगे two discuss कर लिए हमने, अब हमें कैसे करना है S से V जाना है and P से T जाना है, ठीक है तो कैसे करेंगे, S by S से V जाएंगे तो curl S by curl V ठीक है, S से V के, S के आपोजिट कोन है T, तो यह T कर लेजी ठीक है, अब P से T जाएंगे हम तो means curl P by curl T and P के आपोजिट कोन है volume, ठीक है यतना कर लिए हमने, अब next relation कुन सा करना है, अब हमें opposite जाना है, जैसे V से S जाना है अब opposite कर देंगे, T से P जैसे यहां पी क्या था, S से P था, उसका opposite कर दिया हमने P से S, V से T था, तो T by V तो वैसे इसमें curl S by curl V अब next कैसे कर देंगे हम, curl V opposite कर देंगे इसको, curl V by curl S and V के opposite कोन है pressure and next क्या हो जाएगा आपका T से P, curl T by curl P curl T by curl P at constant entropy ठीक है, तो चार relation हमने यह discuss कर लिए, यह thermodynamics के आपको डारेक्ट याद नहीं होते, लेकिन Maxwell Square के help से हम easily calculate कर सकते हैं, जैसे 4 relation यह होगे 4 तो हमने 8 relation calculate कर लिए with the help of, अब देखिए next next कैसे है जैसे यह है, अभी इसलिए relation से हम next और निकालते हैं जैसे, यू का अब के हमें 3 में करना है, जैसे, curl U by curl S, कैसे curl U by curl S constant क्या लेना आपका, थर्ड वाल जो ट्रम बजगी V, तो curl U by curl S constant volume, equal to अब इसमें करेंगे, H का किसके respect में, S के, at constant P तो यहाँ पर हो जाएगा, H by S and constant यहाँ पर pressure हो जाएगा, ठीक है इतना कर लिया हमने, and S का यहाँ पर error हो जारा, यहाँ पर हो जाएगा negative sign, अब next करेंगे हम H का P, opposite कर देंगे H का P constant S पे, and G के तो कैसे हो जाएगा, आपका पास curl H by curl P, at constant यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा curl G, अब देखियो G का P के, अब बच कोन गया जो बच जाती होगा T, तो यहाँ पर T constant हो जाएगा, तो means curl G by curl P at constant T, यहाँ जाएगा curl G by curl P at constant T एक relation, यहाँ आगा, हमारा पास two relation यह देख लिए हमने, and second करश रखते हैं जैसे, curl G by curl T at constant P, P, तो कैसे कर देंगे हम curl G by curl T, so simple आप करोगे, one या two बार प्रैक्टिस करोगे तो अब पस एजली हो जाएगा, curl G by curl T, बच कौन सा का है P, तो P constant आपका equal to, अब एग में करश रखते हैं हम ऐसे, curl A by curl T, constant V तो इसको लिख देंगे हम curl A by curl T, constant volume sin 8, तो three relation हमें ऐसे discuss करें, and यह भी देख सकते हैं हम यह relation भी देखा होगा, आपने जैसे, curl U by curl X का, and V constant पे कर रहे हैं, तो इसके opposite वाले तर्म T, यह relation देख सकते हैं आप जैसे, curl U by curl V ठीक है, curl U by curl S V constant पे, किसके इकोल आता है, temperature के जैसे, curl U by curl S, constant volume पे opposite cone S के, T आ जाएगा, तो वैसे हम second order का शकते हैं जैसे, curl U by curl V at constant S पे, उसके opposite cone आ जाएगा V के, P, तो यहांसे हम, इस relation के helps, हम 15 to 16 formulas calculate कर शकते हैं, thermodynamic के ठीक है, I hope आपको समझ आया होगा thanks for watching my channel